नमस्कार, तो आज मैं बात करने वाला हूं State football associations के बारे में, या आप एक Reality Check बोल सकते हैं indianfootball का एक हार्श रियलिटी या Reality Check, जिसके ऊपर ऑल india football federation को जरूर से जरूर ध्यान देना पड़ेगा अगर वो एक ओवरऑल ग्रोथ देखना चाह रहे हैं indianfootball की। क्योंकि देखिए, कोई भी चीज ग्राउंड लेवल पे किस तरह का वर्क हो रहा है उसी से जो है न क्या बोलते हैं ना, बेस अच्छे से अगर तैयार होगा तो ऊपर अपने आप जो बिल्डिंग वो स्ट्रांग रहेगी हमेशा। तो वही है कि आप स्टेट लेवल पे क्या वर्क कर रहे हैं। तो देखिए, हाल ही में एक फोटो बड़ी वायरल हुई थी जो मैं आपको स्क्रीन पे भी दिखा रहा हूं, जिसमें कि हर स्टेट की लीग चल रही है, कहां नहीं चल रही है, उसके बारे में जो है बताया गया था। तो मैं उसी के ऊपर डिस्कशन करना चाहूंगा कि कहां पे लीग चल रही है, किस तरह से चल रही है और कहां पे लीग है ही नहीं, और क्या ऑल india football फेडरेशन वहां पर बोल रहा है किसी को या ध्यान दे रहा है कि आपके यहाँ लीग नहीं है तो लीग कब चालू होगी, क्या इस तरह की कोई खबर है। हम सभी के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो एक तरीके से Reality Check है, जैसा समझ रहे हैं कि किस तरीके का काम indianfootball में हो रहा है। सिर्फ isl is not indianfootball, आप नीचे से ऊपर तक पूरा कवर जो करते हैं उसको indianfootball कहते हैं। सिर्फ isl में प्लेयर आएगा कहां से, नीचे से जो खेल के सीखेगा ऊपर आएगा वो isl में पहुंचेगा। तो isl खाली एक जरिया है, प्लेटफॉर्म है जहां पे वो एक प्रोफेशनल फुटबॉलर बन जाएगा। बाकी आएगा तो जमीन से नीचे से आएगा ना, तो वही उसी के ऊपर एक रियलिटी आपको जानना बहुत जरूरी है। तो चलिए हम एक एक रीजन वाइज जो सबके बारे में बात करते हैं, और आप अगर उस स्टेट से या उस रीजन से बिलोंग करते होंगे तो आप जरूर बताइएगा कि आपकी जगह की क्या रियलिटी चल रही है, जिससे सभी footballfans को वहां की ग्राउंड रियलिटी और अच्छे से पता चल जाए। तो चलिए हम रीजन वाइज सभी जगह की बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात आती है नॉर्थ ईस्ट रीजन की, जिसको indianfootball में सबसे आगे एक है ना माना जाता है कि भाई नॉर्थ ईस्ट का football जो है वो सबसे ऊपर है, सबसे आगे, क्योंकि वहीं के जो है सबसे ज्यादा प्लेयर्स उधर के हमारे indianfootball में आपको दिखते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश में जो है 2020 में लास्ट लीग हुई थी, उसके बाद से वहां पर लीग ऑर्गेनाइज नहीं हुई है। असम की हम बात करते हैं तो असम की जब बात आती है तो असम में नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड है और पार्थी गोगोई या हालीचरण नार्जारी और, और भी ऐसे अच्छे अच्छे प्लेयर्स जो है असम से निकले हैं। लेकिन इसके बावजूद आप देखिए 2015 में उनका लास्ट लीग हुई थी, उसके बाद से अभी तक लीग नहीं हुई है और इसके ऊपर क्वेश्चनिंग भी नहीं हो रही है, ना aiff कुछ बोल रहा है, क्योंकि अगर बोल रहा होता तो अभी तक लीग नहीं आ जाती, कुछ नहीं बोल रहा है। तो ना ऑल india football फेडरेशन को कोई चिंता है, तो ये क्लियरली दिखाता है कि ऑल india football फेडरेशन असम को कुछ बोल रहा है या नहीं। अभी तक तो नहीं बोल रहा, अदरवाइज नई कमेटी आने के बाद भी लीग के ऊपर तो कुछ तो काम होना चाहिए था, लेकिन अभी भी कोई काम नहीं हो रहा। तो असम के जो भी फुटबॉलर्स हैं आप वहां की रियलिटी बताइए, जो footballfans है वो भी आपकी जो रियलिटी बता सकते हैं वहां पे क्या चल रहा है। कुछ नहीं चल रहा मेरे हिसाब से, तो कुछ दिखाई तो नहीं दे रहा है। उसके बाद बात करेंगे मणिपुर लीग की, तो मणिपुर में तो लीग होती है हर साल। पिछले साल की लीग में क्लास एफ से जीता था, जिसके सेकंड डिवीजन में खेलने को लेकर काफी जो है वहां पर आ, एक मुश्किलें खड़ी हुई थी। तो मणिपुर में तो लीग हो रही है और वहां के फुटबॉलर्स भी एकदम निकल के आ रहे हैं, तो उसके बारे में बोलने की कोई बात ही नहीं है। उसके बाद हम बात करेंगे मेघालय की, तो मेघालय में भी football लीग होती है, जैसे वहां पे एक शिलोंग प्रीमियर लीग है वो तो बहुत अच्छी होती है, साथ ही साथ वहां पर मेघालय स्टेट लीग भी होती है जिसमें 25 टीम्स ने पार्टिसिपेट भी किया था। तो मेघालय में तो football को लेकर पहले से अच्छा काम हो रहा है, वहां के क्लब्स जो है ileague में भी खेलते हैं, वहां के प्लेयर्स भी जो है ऊपर के लेवल पर खेल रहे हैं। तो मेघालय की स्टेट football एसोसिएशन तो सही काम कर रही है। उसके बाद बात करते हैं मिजोरम लीग की, तो मिजोरम लीग तो india की one of the finest league में से एक है जो कि हर साल होती है रेगुलर और वहां से भी प्लेयर्स निकल रहे हैं, तो मिजोरम की भी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद बात करेंगे नागालैंड प्रीमियर लीग की, तो नागालैंड में बहुत बड़ी समस्या है क्योंकि वहां पर 2013 में लास्ट टाइम लीग हुई थी, तब से वहां पे कोई लीग नहीं हुई है। और नागालैंड के जो प्लेयर्स है काफी बोलते भी है कि हमारे यहां पर football के लिए कोई ध्यान नहीं दे रहा है। तो ये बहुत बुरी बात है कि आपके आजू बाजू के स्टेट में इतने अच्छे से लीग्स हो रही है और आप अभी भी कोई लेसन नहीं ले रहे हो, अभी भी कोई लर्निंग नहीं है आपकी लीग को लेकर। और ऑल india football फेडरेशन भी पता नहीं क्या देख रहा है, कुछ बोल नहीं रहा है, क्योंकि काम किसका है, उनका ही तो है। अगर कहीं कोई काम नहीं कर रहा है, एटलीस्ट आप एक अलार्म तो लगाइए कि भाई क्या चल रहा है, 2013 में लास्ट लीग हुई थी, किधर है लीग, ठीक है। तो ये एक, एक चिंता का विषय है, इसके ऊपर बोलना चाहिए। तो नागालैंड के जो भी footballfans या फुटबॉलर्स होंगे आप इसके बारे में बता सकते हैं कि वहां पर क्या ग्राउंड लेवल पे क्या चल रहा है football को लेकर। उसके बाद हम बढ़ेंगे त्रिपुरा की तरफ। तो देखिए त्रिपुरा में लीग तो चालू हो चुकी है, आपने हाल ही में देखी भी होंगी, वहां की कुछ वीडियोस भी वायरल हुई थी त्रिपुरा लीग की। तो वहां पर लीग तो चालू हो चुकी है और देखते हैं कि अब ये कितना रेगुलर हो पाती है, क्योंकि लीग कराना और उसको कंसिस्टेंटली कराना इसमें बहुत अंतर है। तो वो बात है कि वहां का एसोसिएशन आगे और कितने अच्छे से लीग को करा पाता है, ये देखने वाली बात रहेगी। उसके बाद हम बात करेंगे सिक्किम की, तो देखिए सिक्किम में तो लीग सही, सिक्किम में मतलब अभी तो सिक्किम प्रीमियर लीग भी आ चुकी है, तो सिक्किम में तो काफी football है और वहां पे लीग भी चल रही है। और सिक्किम प्रीमियर लीग के आने से और अच्छे से चांसेस मिल रहे हैं, थोड़ा सा मार्केटिंग वहां पे football की और अच्छी हो पा रही है। तो सिक्किम के लिए भी मैं कुछ नहीं कहूंगा, अच्छे से काम हो रहा है। तो ये तो होगी नॉर्थ ईस्ट रीजन की बात कि वहां पर कहां पे लीग चल रही है, कहां पे नहीं चल रही है और कैसे चल रही है। अब हम बात करेंगे ईस्टर्न रीजन की कि वहां पे किस तरीके से football चल रहा है और कौन से स्टेट फेडरेशन जो है वो सही से काम कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बिहार की। तो देखिए बिहार में पहली बार अभी रिसेंट में 2021 वहां पर बिहार की एक लीग हुई थी और वो भी जैसे तैसे बस कराई गई और उसके बाद से खत्म, सुपड़ा साफ है। तो बिहार में तो मतलब football को लेकर काफी चिंता का विषय कि कैसे वहां पे football जो है सस्टेन कर रहा है अभी, कैसे चल रहा है, है कि नहीं, किधर है, क्योंकि बिहार के फुटबॉलर्स तो मतलब इतनी समस्या है उनकी कि क्या ही बताएं। तो बिहार की लीग का तो कोई अता पता नहीं है और ऑल india football फेडरेशन का भी कोई कनेक्शन है कि नहीं बिहार football एसोसिएशन से, इसका भी कोई अता पता नहीं है, सब अता पता लापता है। उसके बाद हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ football की। तो छत्तीसगढ़ में हाल ही में जो है छत्तीसगढ़ football लीग चालू हुई है और इनका भी पहला सीजन ही हुआ है। तो मैं यही कहूंगा कि और देखते हैं कि क्या ये कंसिस्टेंटली लीग को कराते हैं या नहीं।
तो छत्तीसगढ़ के football जो भी प्लेयर्स होंगे, footballfans, आप वहां की ग्राउंड रियलिटी बताइए कि छत्तीसगढ़ की जो लीग है वो हो किस तरीके से रही है, क्योंकि बाहर जो फैंस हैं उनको तो ये दिख रहा है कि लीग हो रही है, लेकिन वहां की रियलिटी आपको पता होती है कि वहां पे लीग हो किस तरीके से रही है, प्लेयर्स को सही चांसेस मिल रहा है, आ, मतलब जो भी है कि किस तरीके से पूरे स्टेट football को फायदा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ये आप बताइएगा। उसके बाद हम बात करेंगे झारखंड की। तो झारखंड में भी लीग हो रही है, जैसे कि आपने देखा जेएसए की लीग होती है। तो झारखंड के जो भी प्लेयर्स या फैंस हो गए, आप मुझे इस बात पर क्लियर करिए कि झारखंड की जो लीग है क्या वो जमशेदपुर लीग है या पूरे झारखंड की लीग है? ये आप बताइएगा कि वहां झारखंड के पूरे क्लब्स खेल रहे हैं, पूरे ओवरऑल झारखंड के हर डिस्ट्रिक्ट के, या केवल जमशेदपुर के क्लब्स खेल रहे हैं। अगर केवल जमशेदपुर के खेल रहे हैं तो वो झारखंड football कोई अच्छा काम नहीं कर रहा है, अगर पूरे झारखंड के खेल रहे हैं then अच्छा काम कह सकते हैं। तो इसके बारे में आप थोड़ा सा कंफर्म करिएगा कमेंट में। उसके बाद हम बात करेंगे उड़ीसा की। तो उड़ीसा में तो प्रॉपर भाई सिस्टम में लीग हो रही है, मतलब डिवीजन जो है लीग के वहां पर है। तो उड़ीसा में तो अच्छा काम हो रहा है लीग को लेकर, बाकी वहां की ग्राउंड रियलिटी जो है वो प्लेयर्स या फैंस वहां आपके बता सकते हैं। फिर बात करते हैं वेस्ट बंगाल की। तो वेस्ट बंगाल में कैलकाटा लीग होती है, जिसमें ओवरऑल मतलब सभी कैलकाटा या वेस्ट बंगाल के प्लेयर्स खेल ही लेते हैं, जहां तक मैं देख पाता हूं। तो वेस्ट बंगाल में तो मतलब भाई football का हब ही है अभी वेस्ट बंगाल, तो उसके बारे में तो क्या कहूँ, मतलब सही तरीके से काम चल रहा है, इतने सारे डिवीजन है, कोई प्रीमियर डिवीजन नहीं खेल सकता तो नीचे खेल सकता है, तो बहुत सारे डिवीजन है, football के लिए कोई चिंता का विषय है नहीं। तो ईस्टर्न रीजन के बाद हम बात करेंगे साउथ रीजन की, कि साउथ रीजन जो है अभी काफी उठ के आ रहा है, मतलब अभी अब अगर देखेंगे तो साउथ के football बहुत निकल के आ रही है ऊपर, काफी क्लब्स आ रहे हैं और एक अलग ही एटमॉस्फेयर क्रिएट हो रहा है। तो बात करते हैं कि वहां के स्टेट्स जो है किस तरीके से वहां की फेडरेशन काम कर रही है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश की। तो कोई लीग नहीं आंध्र प्रदेश में, एकदम कचरा काम चल रहा है और पॉलिटिक्स बहुत ज्यादा हो चुका है आंध्र प्रदेश में football में। और वहां की रियलिटी के बारे में अगर मैं बताना चाहूंगा तो काफी खतरनाक चीज है, जिसके बारे में बाद में बताऊंगा कभी। अभी तो हम केवल लीग की बात करें, इसलिए वहां पे कोई लीग नहीं है। आंध्र प्रदेश के फुटबॉलर के लिए कोई अपॉर्चुनिटी है ही नहीं, वहां के प्लेयर्स जो है सब इधर उधर जाके ही खेलते हैं। तो जो आप आंध्र प्रदेश से होंगे तो आप वहां की क्या ग्राउंड रियलिटी है, वहां का लोकल पॉलिटिक्स क्या है, आप जरूर कमेंट में लिख के बता सकते हैं ताकि सबको पता चले। उसके बाद हम बात करेंगे कर्नाटका की। तो कर्नाटक में जैसे मैंने बोला कि कर्नाटका की कोई लीग नहीं है, वहां पर बैंगलोर सुपर डिवीजन है, बैंगलोर लीग है, ठीक है। तो उसमें वहां के इधर उधर के भी जो क्लब्स है उसमें आके खेलते हैं। प्रॉपर कर्नाटका football लीग बोलेंगे तो ऐसी कोई लीग नहीं है। तो इसके ऊपर में भी काम चल रहा होगा, क्योंकि पहले भी अनाउंसमेंट हुई है कि हम कर्नाटका football लीग लाएंगे और अच्छे से बड़ी लीग लेकर आएंगे, लेकिन आई नहीं है। तो देखते हैं कि कब तक आती है। बाकी बेंगलोर की लीग को वहां पर अभी मेन लीग मान के चला जाता है। और काफी लेकिन फैंस और प्लेयर्स जो नाराज भी होते हैं कि अदर पूरे कर्नाटक की लीग क्यों नहीं है। तो इसके ऊपर देखते हैं कि वहां की एसोसिएशन किस तरीके से काम कर रहा है। हालांकि इधर उधर के कुछ जो क्लब्स है वो आके बेंगलोर की लीग में खेलते हैं, इस तरीके से देखा गया है। बाकी आप वहां की क्या और क्या ग्राउंड रियलिटी आप बता सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे केरला की। तो केरला की तो लीग बिल्कुल सॉलिड चल रही है, वहां पर डिस्ट्रिक्ट्स में भी लीग है, और बहुत सारी लीग्स है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। और ऊपर से भी तो केरला की एक और लीग आ रही है, केरला सुपर लीग। तो लीग्स पे लीग्स मतलब बहुत football बढ़ रहा है भाई केरला का, तो मैं मतलब बोल ही नहीं पाऊंगा, एकदम सही काम चल रहा है केरला में, प्लेयर्स भी निकल के आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद बात करेंगे पौंडीचेरी की, तो पौंडीचेरी का तो कोई डेटा ही नहीं है, मतलब कि पौंडीचेरी में कैसा football चल रहा है, कैसे वहां की टीम बनाई जाती है संतोष ट्रॉफी वगैरह के लिए, कोई अता पता नहीं है। अगर आप होंगे पौंडीचेरी से तो आप कमेंट में लिख के बता सकते हैं कि क्या सीन चल रहा है। उसके बाद हम बात करेंगे तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु का तो एसोसिएशन की इतनी भाई पंचायतें हैं, मतलब आपने अभी देखा काफी वहां पे दिक्कतें चल रही थी। चेन्नई लीग वहां पे होती है जिसको वो लोग मेन लीग बोलते हैं, हालांकि तमिलनाडु के सारे प्लेयर्स या सारे क्लब्स उसमें खेल नहीं पाते, तो तमिलनाडु की football भी कोई अच्छा काम नहीं कर रहा, सीधे बोल सकते हैं। प्रॉपर काम उसी को कहते हैं कि आपकी प्रॉपर एक स्टेट लीग हो, आपके लोकल जो है डिस्ट्रिक्ट में भी अलग लीग अगर हो जाए वो और अच्छी बात है, लेकिन एक प्रॉपर स्टेट लीग होना तो जरूरी है, वो तो तमिलनाडु में नहीं है। हालांकि चेन्नई एफसी जैसा बड़ा क्लब वहां पे जो isl जीत चुका है, लेकिन फिर भी अगर वहां की स्टेट फेडरेशन की बात की जाए तो वो तो सही नहीं काम कर रहे हैं। उसके बाद बात करेंगे लक्षद्वीप की, तो लक्षद्वीप की भी लीग के बारे में अता पता है नहीं, ज्यादा डेटा है नहीं। हालांकि वहां की संतोष ट्रॉफी की टीम भी बनती है, इधर उधर के प्लेयर्स बुला लिए जाते हैं, अदर है ना ट्रायल्स में ओपन ट्रायल्स रखी जाती है। तो हालांकि अगर आप लक्षद्वीप से होंगे तो वहां की रियलिटी जो है आप कमेंट में लिख के बता सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे तेलंगाना की, तो तेलंगाना में जो है वो हैदराबाद की एक लीग होती है, वो होती है अभी फिलहाल तो प्रॉपर तेलंगाना की लीग बोलेंगे, वैसे कोई नहीं होती है कि तेलंगाना के सारे डिस्ट्रिक्ट से क्लब निकल के आ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। हैदराबाद की जो लीग है हैदराबाद लीग होती है, तो इस तरीके से तेलंगाना का भी एसोसिएशन बोलेंगे तो उस तरीके से काम नहीं कर रहा है, और पॉलिटिक्स भी वहां पे इन्वॉल्वमेंट हो जाता है ऑब्वियसली, State FA में तो पॉलिटिक्स इन्वॉल्वमेंट होता ही है। तो तेलंगाना का football एसोसिएशन भी कुछ अच्छा बहुत है ना तीर मार रहा होगा कि वहां पे हैदराबाद एफसी है, श्रीनिधि है, तो जिस तरीके से एक होना चाहिए अप्रोच, उस तरीके की अप्रोच उनकी बिल्कुल नहीं है फिलहाल में। तो इसके बाद मैं बात करूंगा वेस्टर्न रीजन की, कि वेस्टर्न रीजन जो है इसमें किस तरीके का football बढ़ रहा है, या वहां के स्टेट फेडरेशन या तो सो ही रहे हैं या काम भी कर रहे हैं, या किस तरीके से कर रहे हैं, या कर भी रहे हैं, तो क्या वहां के प्लेयर्स या फैंस खुश भी है, तो चलिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो वेस्टर्न रीजन में सबसे पहले मैं बात करता हूं दादरा नगर हवेली की या दमन एंड दीव, दोनों को बोल देते हैं, अभी दोनों की बात एक साथ ही कर लेते हैं। तो यहाँ पे तो लीग हुई, अभी हाल फिलहाल आपने देखा कि वहां पे लीग तो हुई थी, तो अच्छी बात है कि वहां के एसोसिएशन के लोग एटलीस्ट थोड़ा बहुत तो ध्यान दे रहे हैं और धीरे धीरे वहां की football ग्रो कर रहे हैं। उसके बाद हम बात करेंगे गोवा की, तो गोवा में तो प्रॉपर एकदम गोवा लीग कब से चली आ रही है, प्लेयर्स डेवलपमेंट बोलेंगे, प्लेयर्स भी एक से एक निकल के आ रहे हैं। तो गोवा में football पहले से ही, मतलब अभी तो पीएम मोदी ने भी वहां की तारीफ करी थी football को लेकर, तो गोवा में football तो भैया एकदम टॉप नॉच चल ही रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हम बात करेंगे गुजरात की, तो अभी गुजरात की भी लीग्स हो रही है और वहां पे गुजरात की football एसोसिएशन जो है वो जैसे तैसे थोड़ा थोड़ा काम कर रही है। हालांकि अगर वहां की डिस्ट्रिक्ट एफए की बात की जाए तो काफी डिस्ट्रिक्ट एफए वहां पे काफी अच्छे से सो रहे हैं, लेकिन गुजरात एफए ने एटलीस्ट वहां पर लीग तो चालू की है, तो ये अच्छी बात है, लेकिन और अच्छे से डेवलप करना पड़ेगा वहां की लीग को, क्योंकि उस तरीके की क्वालिटी नहीं है वहां की लीग में, जिसके ऊपर वहां की फेडरेशन को जरूर ध्यान देना पड़ेगा। उसके बाद हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की लीग के बारे में तो अगर रियलिटी बोलूं तो बहुत सारे फॉल्ट इतने सारे कि मैं क्या बताऊं, लेकिन अभी ठीक है, लीग तो एटलीस्ट हो रही है, ये बड़ी बात है। तो लीग हो रही है और यहाँ से जो क्लब है थर्ड डिवीजन में भी जा रहे हैं, और क्वालिटी में सुधार तो मध्य प्रदेश में बहुत ज्यादा करना है, देखते हैं किस तरीके से करते हैं। हालांकि ऐसा कुछ दिख तो नहीं रहा है कि सुधार हो रहा है नहीं, लेकिन एटलीस्ट लीग है तो लीग के नाम पे थोड़ा बहुत जो है एक सिंपथी उनको मिल जाती है, बस इससे ज्यादा कुछ हो नहीं रहा है। तो बाकी अगर आप मध्य प्रदेश football के बारे में कुछ कहना चाहें तो कह सकते हैं, हालांकि कहने को तो आपके पास बहुत कुछ होगा, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत कहना चाहें तो कह दीजिएगा। फिर हम बढ़ेंगे राजस्थान की तरफ। तो राजस्थान में तो लीग होती है और इवन वहां पर डिस्ट्रिक्ट चैंपियनशिप भी होती है। तो राजस्थान की जो football एसोसिएशन है एटलीस्ट लीग वगैरह तो करवा रही है, लेकिन हाँ उसमें भी कुछ कुछ वहां पर धांधलियां देखने को मिली थी, कुछ वहां पे निकल के आई थी बातें, लेकिन फिर भी ठीक है, अभी लीग तो हो रही है, क्योंकि अभी यहाँ पर मेन मैटर ये करता है कि आपकी लीग होना चाहिए। लेकिन हाँ उसमें सुधार की बिल्कुल जरूरत है। ऐसा नहीं कि लीग करा रहे हो तो जैसे जैसे ना कचरा लीग करा दी, भाई अच्छे से प्रॉपर वे में लीग कराना, सिस्टमेटिक लीग कराना है, तो वो अभी भी राजस्थान में और सिस्टम से करवाना पड़ेगा, तो ये थोड़ा ध्यान देना है। फिर हम चलेंगे महाराष्ट्र की तरफ। तो देखिए महाराष्ट्र में तो बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि महाराष्ट्र में जो फेडरेशन है वो मुंबई को जो है महाराष्ट्र समझ के बैठा है और मुंबई लीग को महाराष्ट्र लीग बोलते रहते हैं। भाई पुणे है, इधर कोल्हापुर है, नागपुर है और भी अदर अदर जगह football है, तो वहां के लोगों का क्या, वहां के प्लेयर्स का क्या? आप जो है fifa जो है वो मुंबई को लेके बैठ गई है, बाकी बस सबको भूल गई है। तो पूरे महाराष्ट्र को लेके चलिए और महाराष्ट्र की लीग भी बनाइए। वैसे हालांकि आपके यहाँ डिस्ट्रिक्ट चैंपियनशिप होती है, लेकिन लीग एक अलग होती है, डिस्ट्रिक्ट चैंपियनशिप अलग होती है ना भाई। तो लीग भी तो बनाएगी पूरे महाराष्ट्र के जो क्लब्स है, नागपुर का ये सब अपने अपने जो है ना डिस्ट्रिक्ट लीग जीत के आए, फिर एक कॉम्पीट करे, then उनको भी कॉम्पिटिशन मिलेगा, तो वो भी आगे ileague लेवल का सोचेंगे। अब ये सोचते नहीं क्योंकि उनको पता है कि भाई हमको तो आगे निकलना नहीं है। तो ये है। तो महाराष्ट्र के बारे में तो यही कहना चाहूंगा कि भाई पूरे महाराष्ट्र को लेकर साथ में आगे बढ़िए। इसके बाद मैं बात करूंगा नॉर्थ रीजन की कि नॉर्थ रीजन की football कैसे बढ़ रही है, क्योंकि नॉर्थ रीजन से जो है क्लब्स हमको देखने को मिल रहा है isl में, ileague में, सेकंड डिवीजन ileague में, थर्ड डिवीजन में। तो अब देखते हैं कि उधर किस स्टेट में किस तरीके से काम हो रहा है, क्या एक दो स्टेट के दम पे पूरा नॉर्थ चल रहा है या सभी स्टेट में सही से काम हो रहा है कि नहीं। तो चलिए नॉर्थ रीजन के बारे में बात कर लेते हैं। तो नॉर्थ में सबसे पहले बात करेंगे हम पंजाब की। तो देखिए पंजाब में तो लीग हो रही है जैसे कि आपने देखा, और पंजाब की football पहले भी ठीक ही थी और अभी भी ठीक ही है। हालांकि पंजाब की football को और अच्छा ग्रोथ पकड़ना चाहिए कायदे से, लेकिन ठीक है क्योंकि पंजाब से प्लेयर्स तो भाई प्रोड्यूस हो ही जाते हैं, तो पंजाब की लीग तो चल रही है प्रॉपरली। उसके बाद बात करेंगे दिल्ली की, तो दिल्ली में तो प्रॉपरली लीग होती है आपको पता है, और डिविजन भी है वहां पर, वुमेन्स लीग के भी ऊपर भी सही से काम हो रहा है, तो दिल्ली लीग भी सही से चल रही है। फिर चलेंगे हम जम्मू एंड कश्मीर की तरफ। तो जम्मू एंड कश्मीर में दो हजार इक्कीस में जो है वो लीग हुई थी, उसके बाद अभी लास्ट सीजन वहां पे कोई लीग नहीं हुई है। तो जम्मू कश्मीर जो फेडरेशन है इसको देखना पड़ेगा इसके ऊपर। हालांकि देखिए वहां पे समस्याएं भी काफी होती रहती है, तो इसलिए मैं ज्यादा वहां की जो फेडरेशन उसको पॉइंट आउट नहीं करूंगा। अभी रिसेंटली वहां पर जो कुछ टाइम पहले इलेक्शन भी होते हैं, वहां कुछ करप्शन में कुछ पकड़ाए भी है, एसोसिएशन भी चेंज हुआ, तो काफी चीजें वहां पर उन्होंने फेस करी, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा। लेकिन बिल्कुल ये उम्मीद करूंगा कि आगे जो है वहां की फेडरेशन प्रॉपर वे में लीग वगैरह कराएगी, प्लेयर्स को जो है वो बुरी संगत में जाने से रोकेगी और football की तरफ भेजेगी ताकि football भी अच्छा हो और जम्मू कश्मीर भी अच्छा हो। उसके बाद हम बात करेंगे हिमाचल की। तो हिमाचल प्रदेश में लीग तो हर साल हो ही रही है, लेकिन वहां पर यह था कि वहां के जो लोकल फुटबॉलर्स या फैंस है उनका यह कहना था कि वहां पे बाहर बाहर के प्लेयर्स कुछ ज्यादा ही खेलते हैं, तो इसके ऊपर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा कि भाई वहां बाहर की टीम से बाहर के प्लेयर्स जो है इसके ऊपर कुछ सोचा जाए कि भाई वहां के लोकल प्लेयर्स को, लोकल टीम्स को आगे बढ़ने का मौका मिले। अगर इसके ऊपर कुछ सोचेंगे हिमाचल प्रदेश वाले एसोसिएशन के तो ये ज्यादा अच्छी बात होगी, क्योंकि आपके जो फैंस है या आपके फुटबॉलर्स है वो आपसे अगर खुश नहीं है, मतलब इसका आपका जो काम है वो निरर्थक जा रहा है ना। इसलिए आपको काम ऐसा करने की एटलीस्ट सबसे पहले तो आपके स्टेट के जो फुटबॉलर्स या फैंस है वो खुश होना चाहिए, तो आप उसके ऊपर थोड़ा सोचिए। Then Uttarakhand, Uttar Pradesh और हरियाणा की हम बात करते हैं तो यहाँ सुपड़ा साफ है, ना हरियाणा में कोई लीग है ना उत्तराखंड में कोई लीग है। उत्तराखंड में लीग हुई थी बहुत टाइम पहले, वो भी एक इंसान ने करवाई थी, ठीक है, एक इंसान ने आगे बढ़ चढ़ के करवाई थी लीग, और तब से कोई लीग हुई नहीं। उत्तराखंड सुपर लीग हुई थी, उसके बाद से कोई लीग हुई नहीं है, क्योंकि एसोसिएशन को कोई चिंता ही नहीं है, कोई ध्यान नहीं है, कुछ भी नहीं है, उनको फर्क ही नहीं पड़ता football से। और यूपी का भी उनको कोई फर्क नहीं पड़ता football से, तुम जियो मरो उनको कोई चिंता नहीं है यूपी football को, ठीक है। तो नॉर्थ रीजन में यह है कि दो तीन स्टेट तो एकदम सोए हुए मर चुके हैं, तो उनको जगाना भैया, जगाइए। आपके स्टेट के जो फुटबॉलर्स है, फैंस है, आप उनको जगाइए। अभी यूपी football में तो वहाँ पे क्लब्स बन रहे हैं और आकाश मिश्रा की भी अब एकेडमी आ रही है टाई अप में, तो देखते कि अगर कुछ वहाँ पे यूपी football भी थोड़ा जागे है ना, उनके ऊपर पानी मारो, ऐसा कुछ जागे तो कुछ हो सकता है, अच्छी बात है। इसके अलावा मैं दो और जगह की बात करना चाहूंगा। एक तो लद्दाख की, कि लद्दाख का जो football एसोसिएशन है वो भी अच्छे से काम कर रहा है वहां पे football को लेकर। ये एक नई टेरिटरी है तो वो भी football को लेकर धीरे धीरे काम कर रहे हैं, वहां पे क्लब भी बनाया उन्होंने एक नया। तो देखिए लद्दाख भी football के ऊपर काम कर रहा है, इवन जो स्टेट्स है वो काम नहीं कर रहे, लेकिन एक यूटी जो है वो football को लेकर काम कर रहा है, कितनी अच्छी बात है। इसके अलावा एक और यूटी है अंडमान निकोबार, जो एकदम सोया हुआ, वहां के football football एसोसिएशन वहां कोई है कि नहीं, कोई अता पता नहीं। और ऑल इंडिया football फेडरेशन का भी उनसे कोई लेना देना नहीं ऐसा लगता है, एकदम उनको जैसे समुद्र में अलग से अलग दिखते हैं वैसे indian football से भी अलग से अलग ही रख दिया उनको। तो इसके ऊपर कुछ सोचना पड़ेगा ऑल इंडिया football फेडरेशन को। अंडमान निकोबार का एसोसिएशन तो नहीं सोच रहा है, तो ऑल इंडिया football फेडरेशन की जिम्मेदारी बनती है कि वहां का अगर एसोसिएशन कुछ नहीं कर रहा है तो भाई आप आगे जाए और आप कुछ वहां पे कराएं तो बढ़ेगा ना football. ऐसे वहां के प्लेयर्स कंप्लेंट कर करके थक गए, हमारे यहाँ कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन ऑल इंडिया football फेडरेशन को पड़ी नहीं है। अगर पड़ी होती तो भाई जाते ना वहां पे, विजिट करो, देखो वहां के प्लेयर्स की ग्राउंड लेवल पे बातें करो उनसे, क्या समस्या है, क्या चाहिए, क्या है ना, लीग तो चालू करो, छोटी मोटी कुछ तो कराओ। तो ये कुछ है जो ऑल इंडिया football फेडरेशन को भी ध्यान देना है, स्टेट फेडरेशन को भी ध्यान देना है, अपने अपने स्टेट में लीग की क्वालिटी बढ़ाए, अगर लीग है तो क्वालिटी बढ़ाए, लीग नहीं है तो लीग लेकर आए, और प्लेयर्स को खुश रखें, फैंस को खुश रखें, यही है। football बढ़ाना है तो कैसे बढ़ेगा, ऐसी बढ़ेगा ग्राउंड लेवल पे आप फैंस बनाते जाइए, फुटबॉलर्स तैयार करते जाइए, धीरे धीरे जो बेस इतना स्ट्रांग कर देंगे हम कि ऊपर की जरूरत ही नहीं है, आप बोलना ही नहीं पड़ेगा अरे फैंस नहीं आ रहे मैच देखने, ऐसे कैसे नहीं आएंगे, सब आएंगे। तो इतनी सी बात है। तो आप किस स्टेट से हैं, आप कहां से हैं, जो भी आप कहना चाहेंगे, आपके रियलिटी आप बताना चाहेंगे आपके स्टेट की, वहां के football लीग को लेकर किस तरीके से वहां की फेडरेशन काम कर रही है, जो भी आप कहना चाहें जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। इसके अलावा मैंने जो जो चीजें इसमें कवर करी होगी, इसके अलावा आपके पास कोई अच्छी बात हो बताने के लिए, कुछ थॉट्स हो या कोई ऐसी अंदर की बात हो स्टेट लीग को लेकर या स्टेट फेडरेशन को लेकर, आप कमेंट में लिख के बता सकते हैं, मुझे ईमेल कर सकते हैं, जो आप करना चाहें बिल्कुल बताइएगा, क्योंकि हर एक बात जो है indianfootballfans को जानना जरूरी है, तभी indianfootball जो है सब साथ मिलके जो indianfootball आगे बढ़ेगा ना, वो बोलते हैं ना कि फॉरवर्ड टुगेदर, तो ऐसे टुगेदर वो बोलने की बात है, है ना, बस बकलोली है। फॉरवर्ड टुगेदर बढ़ता है सबको साथ मिलके, सारे स्टेट साथ मिलके, सारे footballfans साथ मिलके, तब बढ़ता है indianfootball फॉरवर्ड टुगेदर। तो वो हमको करना है, भले कोई कर नहीं रहा है, हमको तो करना है। इसलिए सब एक दूसरे को चीजें बताइए ताकि सबको इधर उधर की बातें पता रहे कि वहां पे कैसे काम हो रहा है, यहाँ पे कैसे काम हो रहा है, ठीक है। और यही मैं कहना चाहता था आज की वीडियो में, आपको एक रियलिटी दिखाना चाहता था कि कैसे स्टेट फेडरेशन जो है अपने अपने स्टेट में काम कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, कौन सो रहा है, कौन जिंदा है, कौन एकदम दौड़ रहा है, कौन एकदम चल रहा है और कौन जो है वो धक्का प्लेट गाड़ी है। तो जो भी है मैंने सब बता दिया, आप बाकी कुछ बताना चाहे कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।